खेती से जुड़ी नई जानकारी के लिए KrushiFly यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो दोस्तों, मैं अक्षय आप सबका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल KrushiFly पे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि फ़िलहाल हमारे फार्म में ग्राफ्टिंग हो रही है और आप ये पौधे देख सकते हैं जिन्हें अभी ग्राफ्ट किया गया है। और दोस्तों इसी तरीके से ये बाकी जो ये प्लांट्स है इनका भी ग्राफ्टिंग किया जाएगा। तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊंगा कि हम सायन कैसे सिलेक्ट करते हैं। सायन मतलब ऐसे एक ब्रांच हम लेते हैं मदर प्लांट से, ये जो बड़े प्लांट्स ट्रीज है इसके ऊपर से हम बड़े ब्रांचेस लेते हैं और उसको फिर ये पौधों पर कट करके इनको ग्राफ्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कि साइन कैसे सिलेक्ट किया जाता है और किस टाइप का ब्रांच लगता है साइन की तरह यूज़ करने के लिए, क्योंकि दोस्तों कोई भी ब्रांच आप यूज़ नहीं कर सकते साइन के लिए। एक अलग तरीके का ब्रांच लगता है जो ठीक ठाक मैच्योर हो। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे भाई जो साइन है उसको कट कर रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम इनसे ही पूछेंगे कि ये साइन कैसे सिलेक्ट करते हैं। तो भाई हमको बताओ कि आप किस तरीके से साइन सिलेक्ट करते हो।
ये बड़ा होना चाहिए बीच में का।
ओके, और
और ऐसा कर।
इस तरीके से कट लेते हैं।
हाँ।
तो दो, दोस्तों देखिए इस तरीके से ये साइन सिलेक्ट करते हैं। और इसमें दोस्तों आपको ध्यान कहाँ पे देना है कि ये जो आपको ये जो टॉप मोस्ट पॉइंट दिख रहा है ये वाला, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ ये वाला। तो दोस्तों ये टॉप मोस्ट पॉइंट कैसा चाहिए, इसके ऊपर बर्ड आना चाहिए। मतलब आपको ये देख के ऐसा फील आना चाहिए कि इसके ऊपर से अभी नई ब्रांचेस आने वाली है। तो दोस्तों आपको ऐसे ही ब्रांचेस सिलेक्ट करने हैं। अगर आप, आप मैं आपको दिखाता हूँ अभी दोस्तों, ये देखिए ये वाला मैं आपको दिखाता हूँ एक सैंपल। इस पे आप देखोगे तो दोस्तों इसके ऊपर ब्रांचेस फूट चुके हैं, नई ब्रांचेस आ चुकी है। तो दोस्तों ये साइन के लिए हम यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि इसके ऊपर अभी ब्रांचेस फूट चुकी है और ये अभी यूज़ नहीं हो सकता है। जैसे ये देखिए इसके ऊपर नई पत्तियाँ आ चुकी है, तो इसको भी हम यूज़ नहीं कर सकते। तो दोस्तों इन्होंने जैसे दिखाया कि देखिए ये कैसा है कि इसके ऊपर से भी अभी नई ब्रांचेस आने वाली है, लेकिन अभी तक आई नहीं है, वो मत थोड़े दिनों का ही टाइम है कि वो आने वाली है। तो दोस्तों हमको इस तरीके से साइन को सिलेक्ट करना है। और दूसरा पॉइंट दोस्तों कि जब हम ब्रांचेस कट करेंगे तब क्या होगा कि दोस्तों ये जो अपना स्टेम, ये ब्रांच है, ये स्टेम, ये ज़्यादा भी इमेच्योर नहीं होना चाहिए, प्रॉपरली मैच्योर्ड होना चाहिए। अगर दोस्तों आप ज़्यादा ही नाजुक ब्रांच लोगे तो उसको आप ग्राफ्टिंग के लिए यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि उसके ऊपर से फिर नया पौधा बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो दोस्तों आप जब ये ब्रांच सेलेक्ट करोगे तो ये आपको मैच्योर ब्रांच होनी चाहिए। अभी आपको कैसे पता चलेगा दोस्तों, ये आपको पता चलेगा एक्सपीरियंस से, क्योंकि ये लोग ये काम करते रहते हैं, तो इसलिए इनको ये पता चल गया कि इनको देखते समझ आता है कि कौन सा ब्रांच मैच्योर है और कौन सा नहीं है। तो अभी आप दोस्तों ये देखोगे तो ये वाला ब्रांच जो है ये मैच्योर नहीं है, ये बहुत पतला है और इसको आप साइन के लिए यूज़ नहीं कर सकते हो। तो आपको मैच्योर ब्रांचेस चाहिए।
और दोस्तों, और ये जो ग्राफ्टिंग करने वाले इनको पता चल जाता है कि जब ये ग्राफ्टिंग करते हैं, अगर इनकेस इन्होंने अगर इमेच्योर ब्रांच कट भी किया तो जब वो ग्राफ्टिंग करते हैं तो उनको जब वो कट करते हैं तब उनको पता चल जाता है कि ये साइन परफेक्ट है या नहीं ग्राफ्टिंग के लिए। तो दोस्तों इस तरीके से साइन को सिलेक्ट किया जाता है। और दोस्तों आपको जैसे मैं फिर से आपको रिपीट करके बताता हूँ कि एक तो यहाँ पर ऐसे इसके ऊपर जो है बर्ड आ, आते हुए आपको दिखना चाहिए। आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर थोड़ा सा बर्ड आ रहा है। ये कुछ दिनों में अगर हम इसको कट नहीं करते तो ये इसके ऊपर से इस तरीके से नए लीव्स आ जाते हैं। अभी इसी को हम यूज़ करेंगे हमारे नए पौधे बनाने के लिए। अभी आप देखोगे दोस्तों, ये देखो, ये इमेच्योर है, इसको आप यूज़ नहीं कर सकते हो, बहुत पतला है तो इसको आप यूज़ नहीं कर सकते हो, मैच्योर ब्रांच चाहिए आपको। तो दोस्तों इसी तरीके से ये भाई साहब इस यहाँ पे साइन को सिलेक्ट कर रहे हैं और साइन को सिलेक्ट करके फिर यहाँ पे कैरेट में भरा जा रहा है। दोस्तों इस साइन को हमें चार से पाँच दिन के अंदर ही ग्राफ्टिंग के लिए यूज़ करना है, वरना वो खराब हो जाता है। और फिर आगे दोस्तों मैं दिखाऊंगा कि इस साइन को ग्राफ्टिंग के लिए कैसे यूज़ किया जाता है, वो भी मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो इस तरीके से हम हमारे फार्म में से साइन को सिलेक्ट कर रहे हैं। और दोस्तों आपको ओरिजिनल क्वालिटी के kesar mango plants मिलेंगे, सुपर केसर, जिसका आम का साइज़ भी 200 से 350 ग्राम के बीच में रहता है। और एक्सपोर्ट क्वालिटी के आम आते हैं हमारे पेड़ों पर। और दोस्तों आपको गारंटीड आम मिलेंगे हमसे। तो दोस्तों मैंने अभी आपको एक तरीका दिखाया साइन सेलेक्ट करने का। जब आपके ब्रांचेस तैयार होते हैं तो हमने उस वक्त साइन सेलेक्ट किया था। अभी दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कि दूसरा मेथड क्या है साइन सेलेक्ट करने का। जब आपके पेड़ों पे ब्रांचेस तैयार नहीं है तब आप क्या करोगे, तो उसका एक अलग टेक्निक है साइन बनाने का। उसमें हम साइन बनाते हैं जिसमें 10 से 11 दिन का टाइम लगता है। तो दोस्तों अभी ये हमें दिखाएंगे कि किस तरीके से ये डिफॉइल, उस टेक्निक को डिफॉइलेशन बोलते हैं, तो कैसे ये डिफॉइलेशन करेंगे और वो साइन कैसे तैयार होता है ये हमको एक्सप्लेन करेंगे। तो सर प्लीज़ बताइए हमको कैसे आप सिलेक्ट करते हो।
ये ऐसा।
ओके, तो आप पहले इस नीचे के पूरे पत्ते कट कर दोगे।
हाँ, इधर पे।
ओके, इस तो दोस्तों देखिए इन्होंने ऐसे ब्रांच के ऊपर से पत्ते कट कर दिए पूरे, और यहाँ पे छोटे-छोटे जो पत्तों का जो ब्रांच था उसको रख दिया है।
ऐसे हो गए।
इस तरीके से ये हो चुका है। अभी ये कितना आठ से दस दिन में क्या होगा इसके ऊपर,
ऐसे बर्ड नौ दस दिन में आ जाता बर्ड।
क्या इसके ऊपर बर्ड आएगा? कहाँ पे आएगा?
हम्म।
यहाँ पे आएगा ये।
हाँ यहाँ पे पत्ते।
तो दोस्तों जहाँ पे इसकी आंखें है यहाँ पे क्या होगा, आठ से दस दिन बाद बर्ड्स आ जाएंगे। तो बर्ड्स आने के बाद ये क्या करेंगे, यहाँ से इसको कट कर देंगे, है ना, यहाँ से इनको कट कर देंगे। तो दोस्तों अभी दिखाता हूँ और एक ब्रांच, यहाँ से इसके पत्ते कट कर रहे हैं, ये देखिए। तो इस तरीके से ये ऐसे, और दोस्तों आपको ये छोटी-छोटी जो ये ब्रांचेज ये रखनी है ताकि इसके बाद ही इसके ऊपर बर्ड्स आता है। ये देखिए, तो इस तरीके से पत्ते निकालते हैं।
और फिर यहाँ पे इसको ऐसे छोड़ते हैं। मतलब दोस्तों ये क्या कर रहे हैं कि जैसे आपका ये ब्रांच है तो यहाँ से जो आपका पहला जो यहाँ पे इसकी जो आंखें आती है उसके नीचे की पत्ते कट कर रहे हैं और फिर यहाँ पे छोटे छोटे जो पत्ते इनके ब्रांचेस रख के ये ऊपर का पूरा पोर्शन कट कर रहे हैं। एक और दिखाइए हमें कैसे आप सिलेक्ट कर रहे हो। ये देखिए, ये देखिए, तो दोस्तों इस तरीके से इन्होंने इस ब्रांच को भी कट किया है। इसे दोस्तों डिफॉलिएशन कहते हैं। और डिफॉलिएशन में दोस्तों क्या होता है कि आपको मल्टीपल साइन मिलता है, ज़्यादा ज़्यादा साइन मिलते हैं और आप ज़्यादा ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इन्हें बहुत सालों का एक्सपीरियंस है, ये प्रोफेशनल ये करते आ रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से ग्राफ्टिंग करते हैं। लास्ट ईयर भी इन्होंने हमारा ग्राफ्टिंग किया था। तो दोस्तों अगर आपको भी इनसे ग्राफ्टिंग करानी है तो मैं आप इनका कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो दोस्तों मैंने आपको अभी दिखाया था कि फर्स्ट स्टेप का डिफॉलिएशन कैसे होता है। अगर आपको दोस्तों एक ही ब्रांच पे दो तीन बार डिफॉलिएशन करके मल्टीपल साइन लेने तो आपको मैं दिखाता हूँ कैसे करेंगे। तो अभी ये पहले जो ये आंखें यहाँ पे जो बर्ड है यहाँ पे इसके पत्ते निकाल रहे हैं और ये देखिए इस तरीके से कट करेंगे। ओके, तो, तो ओ,
ये ये नौ दस दिन के बाद ये तैयार होता है। ये तैयार तैयार होने के बाद ये निकाल के लेकर ग्राफ्टिंग के लिए यूज़ करना।
ओके
और ये बाद में उसके बाद में इसके पीछे का भी डिफ्लेक्शन करके रखना,
ओके, अच्छा, ओके।
ये भी तैयार होता है।
तो दोस्तों फिर ये भी 10 दिन बाद तैयार होगा। तो दोस्तों आप एक ही ब्रांच से मल्टीपल साइन बना सकते हो। तो इन्होंने कैसे, जैसे वो पहले जो है ऐसे पत्ते कट किए इसके ऊपर से और ऐसे रखा, तो ये आठ दस से ग्यारह दिन बाद ये तैयार हो जाएगा। तो जैसे इसको कट करेंगे फिर इसके नीचे दूसरा डिफॉलिएशन करेंगे, इसके नीचे के पत्ते जो है ये आके ये भी ऐसे कट करेंगे, फिर ये आठ से दस दिन बाद तैयार होगा, फिर इसको यहाँ से ही नीचे कट करेंगे। तो दोस्तों ये दो तरीके हैं साइन सिलेक्ट करने के। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि दोस्तों जो हमने पहले जो साइन कट किया था उसको हम ग्राफ्टिंग के लिए कैसे यूज करेंगे। दोस्तों अभी जो मैंने आपको दिखाया था कि किस तरीके से हमने ये जो साइन है हमारे मदर प्लांट से तोड़कर लाया था, अभी उसके बाद इस पर क्या किया जाता है मैं आपको वो दिखाऊंगा। तो आप देखिए ये क्या कर रहे हैं कि इसके ऊपर के जो पत्ते हैं नीचे के वो हाथों से तोड़ रहे हैं और उसके बाद कटर से इस तरीके से उसके ऊपर के पत्ते, जो ऊपर पत्ते हैं वो निकालते हैं। ये देखिए तो दोस्तों इस तरीके से इन्होंने क्या किया है, जो यहाँ पे जो पत्ते थे नीचे वो सारे ऐसे हाथों से निकाल दिए और ये जो बर्ड है ये, ये बर्ड के पास जो भी पत्ते थे उसको क्या किया इन्होंने कटर से कट किया है और उसका जो स्टेम था, मतलब जो पत्तों के जो नीचे जो स्टेम थी उसको इतना छोटा-छोटा रख कर इन्होंने कट किया है। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो ये बर्ड है वो थोड़ा सा आप देख सकते, ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि इसके ऊपर बस अभी नई लीव्स आने वाले थे।
और इसके साइड के पत्ते सारे कट करके कटर से यहाँ से इसके पत्ते निकाल दिए। अब दोस्तों ये एक परफेक्ट साइन हो गया है। अभी इसी को हम ग्राफ्टिंग के लिए यूज़ करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम सब साइन कलेक्ट कर रहे हैं। आपको हम फिर से दिखाता हूँ। ये देखिए नीचे से ये हाथ से पत्ते तोड़ रहे हैं। ये देखिए ऐसे तोड़ने के बाद फिर कटर से ये वो पत्तों के जो जो पत्ते कट करते हैं और फिर उसके ऊपर इतना सा पोर्शन, इतनी छोटी छोटी डंडियाँ रख देते हैं। तो दोस्तों जैसे ही हमने ये साइन को कट कर दिया है तो उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि इसको ग्राफ्टिंग के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन उससे पहले क्या होता है कि इसको जब हम कट करते हैं तो यहाँ पे ना थोड़ा इसका आप क्या कह सकते हैं कि पस आता है, तो उससे क्या होता है जो ग्राफ्टिंग करने वाला जो बंदा होता है उसके हाथ पे ये चिपकता है। तो ये लोग क्या करते हैं, पहले इसको पानी में डुब डुबाते हैं। आप कोई भी पानी में बस इसको डुबा के थोड़ा सा ऐसे हिला दीजिए, तो मतलब क्या होता है कि जब ग्राफ्टिंग करने वाला बंदा जब ग्राफ्टिंग करेगा तब उसके हाथ पे ये जो इसका पस है वो चिपकता नहीं है और वो ग्राफ्टिंग अच्छे से कर पाता है। तो इस तरीके से दोस्तों ये उसको भिगो देते हैं और भिगो के फिर उसको ग्राफ्टिंग के लिए यूज़ करते हैं। अभी यहाँ पे ग्राफ्टिंग वाले के पास रख दिया है, अभी वो इस साइन को यूज़ करके ग्राफ्टिंग करेगा। तो दोस्तों जब हमने ऐसे साइन बना लिए है पूरे, तो जब वो ग्राफ्टिंग करने वाला बंदा होता है तो वो इसमें भी देखता है कि कौन सा साइन तैयार है। तो दोस्तों हम इनसे पूछेंगे कि ये आपको बताएंगे कि कौन सा साइन तैयार है और कौन सा नहीं है, इन्हें कैसे पता चलता है,
ये तैयार है।
कैसे?
ये बर्ड्स है वो बड़ा हो गया, ये उसमें से काला हो गया, छोटा है, उसको टाइम लगता है तैयार होने के लिए।
हाँ, अच्छा, ये काला हो, ओके, ये ख़राब हो चुका है मतलब, ओके ओके।
ये ख़राब है, ये वेस्ट है।
और इसके नीचे का जो ये नीचे का जो ये ब्रांच है ये तैयार है या नहीं, कैसे पता चलता है?
ये जब भी समझता ना, ये कोमल रहता है एकदम।
ये। अच्छा, मतलब आज ऐसे टूट गया तो मतलब ये तैयार नहीं है।
नहीं ये भी टूटता लेकिन ये तैयार नहीं, ये एकदम कोमल है।
हाँ, अच्छा, मतलब बहुत दो,
बर्ड्स ही नहीं तैयार, एक भी इधर भी बर्ड नहीं, इधर भी नहीं।
ओके। तो दोस्तों जो बहुत नाजुक ब्रांचेस होते हैं, टूटते तो सब है, जो मैच्योर है वो भी टूटते हैं और जो मैच्योर नहीं है ब्रांचेस वो भी टूटते हैं, लेकिन जो बहुत डेलिकेट होते हैं, नाजुक दिखते हैं आपको, जिसमें आपको ऐसे लगता है कि वो मैच्योर नहीं हुआ है, उसका डेवलपमेंट नहीं हुआ है, तो उस साइन को वो यूज़ नहीं करते, उसको फेंक देते हैं ये लोग। और दोस्तों साइन का जो लेंथ है वो तकरीबन आप देख सकते हैं कि इतना रहता है, मतलब एक हम अगर हमारे थंब से लेकर लिटिल फिंगर तक एक मेजरमेंट लेंगे तो इतना लंबा ये साइन रहता है हमारा। तो दोस्तों इस तरीके से हम साइन को तैयार करेंगे। तो दोस्तों अभी ये वीडियो ज़रा ज़्यादा लंबा हो चुका है, तो मैं इसके इसका एक नेक्स्ट पार्ट बनाऊंगा जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि ये भाई साहब किस तरीके से ग्राफ्टिंग कर रहे हैं और पूरी टेक्निक मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या देखते हैं वो, किस तरीके से कट लेते हैं और सब प्रोसेस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.